नमस्कार। चलिए जानते हैं किसान सूर्योदय योजना के बारे में। तो क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, क्या इसकी ज़रूरत है, तो हर एक चीज़ को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने किसान सूर्योदय योजना इसको जो है लॉन्च कर दिया है। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट बात वो ये है कि ये जो योजना है सिर्फ और सिर्फ जो गुजरात के फार्मर्स हैं उन्हीं के लिए ये योजना जो है बनाई गई है। और साथ ये जो योजना लॉन्च की गई है, बनाई गई है, इसकी अनाउंसमेंट जो की गई थी वो की गई थी गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा। ओके, जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं श्री विजय रूपानी जी, तो उन्होंने किसान सूर्योदय योजना के बारे में बताया था। और यहाँ पर जो फैसिलिटी मिलेगी फार्मर्स को, वहाँ पर क्या होगा कि इरिगेशन के लिए किसानों को जो है बिजली की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए सुबह पाँच से लेकर शाम के नौ बजे तक जो है पावर सप्लाई जो है वहाँ पर फार्मर्स को जो है प्रोवाइड की जाएगी बिना किसी रुकावट के, ताकि जो कि इरिगेशन फैसिलिटी में किसी तरह की प्रॉब्लम ना आए। ओके, अच्छे से उनकी फसलों की सिंचाई हो और बम्पर प्रोडक्शन जो है वो निकले। तो यहाँ पर government of india भी बहुत सारी कोशिशें कर रही हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर कृषि सिंचाई योजना चलाई गई थी, तो इसके तहत यही ध्यान रखा जा रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारी भारत की लैंड है उसको इरिगेशन के कैपेबल बनाया जाए। अभी भी जितनी हमारी टोटल लैंड है उसमें से 45 परसेंट ही इरिगेटेड है। ओके, तो बाकी रिमेनिंग पार्ट अभी भी उसको इरिगेट करने की ज़रूरत है। अगर वो इरिगेट होती है, वहाँ पर सिंचाई के साधन उपलब्ध करवाए जाते हैं, तो आने वाले समय में और भी जो है बम्पर प्रोडक्शन जो है देखने को मिल सकती है वेरियस क्रॉप्स के फील्ड में। ओके, तो यहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया जाएगा, खासतौर पर जो ट्रांसमिशन इंफ्रास्ट्रक्चर होगा कि लाइट जो है, बिजली जो है वो कैसे जो है ट्रांसमिट की जाएगी एक गांव से दूसरे गांव। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने, जो स्टेट गवर्नमेंट ऑफ गुजरात है, उसने पैंतीस सौ करोड़ का जो बजट है वो दिया है। ओके, तो ये जो स्कीम जो है 2023 तक यहाँ पर जो है काम इसको खत्म किया जाएगा। और साथ ही साथ 234 66 किलोवाट ट्रांस, ट्रांसमिशन लाइंस जो है वो बिछाई जाएंगी, जिनकी जो टोटल लेंथ होगी वो होगी 3490 सर्किट किलोमीटर्स। ओके, तो साथ ही साथ 220 केवी के सब स्टेशन जो है वो भी बनाए जाएंगे। तो जो फेस वन है, फेस वन के तहत कुछ गिने चुने डिस्ट्रिक्ट ही हैं जहां पर जो है इसका फायदा मिलने जा रहा है। तो उनके नाम ऐसे हैं: दाहोद, पाटन, माहीसागर, पंचमहल, छोटा उदयपुर, खेड़ा, तापी, वलसद, आनंद और गिर सोमनाथ। और जो बाकी के बचे हुए डिस्ट्रिक्ट हैं उनको अगले फेज में 2022-23 के प्लान में जो है यहाँ पर जो है राशि जारी की जाएगी। तो अगर बात करें हम इरिगेशन की, बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ एस्पेक्ट है फार्मर्स के लिए। जितनी हम फैसिलिटीज़ यहाँ पर फार्मर्स को प्रोवाइड करते हैं, ओके, तो उतना ही आने वाले समय में जीडीपी ग्रोथ जो है एग्रीकल्चर सेक्टर में बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। तो इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट ये भी है कि ये जो स्कीम है ये स्टेट गवर्नमेंट ऑफ गुजरात की स्कीम है, ना कि government of india की। ओके, तो स्टेट गवर्नमेंट ही इसको फंडिंग कर रही है, लेकिन इसको लॉन्च किया है प्राइम मिनिस्टर ने। ओके, तो यही था किसान सूर्योदय योजना के बारे में। I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा है, तो बहुत बहुत शुक्रिया लेक्चर सुनने के लिए, धन्यवाद। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर of india ने पेडियाट्रिक हार्ट हॉस्पिटल जो कि अटैच्ड है UN Mehta institute of cardiology and research centre के साथ, तो उसका जो यहाँ पर इनॉग्रेशन कर दिया है, इसको लॉन्च कर दिया है। तो यहाँ पर जो स्पेशलिटी है, ओके, तो यहाँ पर स्पेशलिटी यही है कि जो कार्डियोलॉजी है इसके ऊपर यहाँ पर रिसर्च की जाती है, रिसर्च सेंटर है, और इसको जो है आने वाले समय में और प्रमोशन मिलेगी। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो यहाँ पर निकल कर आ रही है कि जब पेडियाट्रिक हार्ट हॉस्पिटल जो कि अटैच है UN Mehta institute of cardiology and research centre के साथ, तो इसके साथ जुड़ते ही जो है ये इंडिया का जो है बिगेस्ट हॉस्पिटल बन जाएगा कार्डियोलॉजी के मामले में। सो कार्डियोलॉजी वो पढ़ाई होती है जहां पर हार्ट के ऊपर, ह्यूमन हार्ट के ऊपर रिसर्च की जाती है, उसकी बीमारियां जो है उसका इलाज जो है वो ढूंढे जाते हैं। तो इंडिया का ये सबसे बड़ा हॉस्पिटल होगा कार्डियोलॉजी के लिए। और साथ ही साथ अगर पूरे वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड के अकॉर्डिंग भी ये जो हॉस्पिटल होगा गिने चुने हॉस्पिटल्स में जो है गिना जाएगा in the order of world class medical infrastructure and medical facilities. तो ये जो यहाँ पर हॉस्पिटल इनॉग्रेट किया गया है, तो यहाँ पर जो अहमदाबाद सिविल हॉस्पिटल है वहाँ पर इसको जो है इसका इनॉग्रेशन किया गया है। तो यहाँ पर एक मोबाइल एप्लीकेशन जो है वो भी जो है यहाँ पर लॉन्च की गई है। ओके, सो टेले कार्डियोलॉजी उसका नाम है। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अभी जो है बहुत सारी रिसर्चेस हो रही हैं, बहुत सारे जो प्लान्स हैं, बहुत सारे गवर्नमेंट स्कीम्स जो हैं वो लाई जा रही हैं, खास तौर पे हेल्थ केयर सेक्टर में। सो कुछ समय पहले ही आयुष्मान भारत स्कीम आई थी, वहां पर एक हेल्थ केयर का पैकेज जो है भारत सरकार के द्वारा दिया गया था आम नागरिक को, ताकि जो कि अगर कभी भी जिंदगी में अगर उसको कोई बीमारी लगती है तो पूरी जिंदगी की जो उन्होंने कमाई कमा, पैसा कमाया होता है वो एक ही झटके में जो है खत्म ना हो जाए। तो यहाँ पर सरकार ने हेल्प करने की कोशिश की थी। तो साथ ही साथ और भी बहुत सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स जो है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो है बनाए जा रहे हैं सरकार की तरफ से हेल्थ सेक्टर में। तो उनमें से यहाँ पर एक प्रोजेक्ट है जिसको जो है प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट कर दिया है। और यहाँ पर जो कॉस्ट आई है इसकी एक्सपेंशन में, वहाँ पर 470 करोड़ रुपए जो है खर्चा किए गए हैं। और साथ ही साथ जो नंबर ऑफ बेड है वो भी बढ़ा दिए गए हैं 450 से बारह सौ इक्यावन।
सो यहाँ पर आगे बात की गई है the institute will also become the biggest single super specialty cardiac teaching institute in the country and one of the biggest single super specialty cardiac hospitals in the world. तो बिगेस्ट तो है ही इंडिया में, तो साथ ही साथ biggest single super specialty cardiac teaching institute के मामले में भी ये पहले नंबर पर होगा पूरे भारत में। और साथ ही साथ जितने भी स्पेशल प्रिकॉशंस होती हैं या इक्विपमेंट्स होते हैं, ओके, तो उससे जो है इसको लैस करके बनाया गया है। फॉर एग्जांपल जितनी भी सेफ्टी प्रिकॉशंस होती हैं जैसे अर्थ अर्थक्वेक प्रूफ कंस्ट्रक्शन, साथ ही साथ fire fighting hydrant system and fire mist system, तो हर एक तरह की फैसिलिटी यहाँ पर प्रोवाइड है। और साथ ही साथ जो रिसर्च सेंटर है will house India's first advanced cardiac ICU on wheels with operation theatre which is equipped with ventilators, IABP, hemodialysis, ECMO, etc. So 14 operation centers and 7 cardiac catheterization labs will also be started at the institute. So धीरे धीरे बहुत सारे वेरियस सेगमेंट्स में यहाँ पर काम शुरू होगा। ओके, जिस इसका जो कंस्ट्रक्शन है उसके ऊपर भी प्रॉपर टेक केयर रखा गया है। ओके, और साथ ही साथ जो भी ज़रूरी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट होते हैं उसमें जो जो भी ज़रूरतें होती हैं आम नागरिक के लिए उस सभी को यहाँ पर ध्यान पर रखा गया है कि जो भी यहाँ पर जो है पेशेंट विजिट करे उसको हर एक तरह की फैसिलिटी कार्डियक की कैटेगरी में, ओके, कार्डियोलॉजी की कैटेगरी में उसको जो है प्रोवाइड की जाए। सो हार्ट के मामले में जो है यहाँ पर एक बेहतर संस्था हमें मिलने जा रही है। I hope इसके जैसे और भी इंस्टीट्यूशन जो है आने वाले समय में बने और जो भारत की जनता है उनको इसका लाभ मिले। तो यहाँ पर यही था इंस्टीट्यूट के बारे में, इस पेडियाट्रिक हॉस्पिटल के बारे में। तो यहाँ पर इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आपका लेक्चर सुनने के लिए। धन्यवाद। नमस्कार। चलिए बात करते हैं आरआरडीआर के बारे में। तो क्या होता है आरआरडीआर, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, क्या इसके फंक्शन है, तो इसको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं आरआरडीआर के बारे में। तो यहाँ पर इसकी जो फुल फॉर्म है वो है regional raw drug repository. Okay, तो यहाँ पर जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, आयुष मंत्रालय के अंतर्गत जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं जिनका नाम है श्री श्रीपद यसो नाइक, इन्होंने इनॉग्रेट किया है आरआरडीआर का एक बॉडी, ओके, कहाँ पर? All India Institute of Ayurveda New Delhi में। तो यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंस है आरआरडीआर की? तो पहली बात ये जो है ये दूसरा है अपनी सीरीज में जिसको प्रपोज किया है नेशनल मेडिसिनल प्लांट्स बोर्ड के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष। तो यहाँ पर इसका जो फोकस किया गया, जो दूसरे वाला अभी बनाया गया है, इसका फोकस जो वो रहेगा ट्रांस गंगा प्लेन रीजन की ओर। तो यहाँ पर ये ट्रांस गंगा प्लेन रीजन में कौन कौन से स्टेट्स आते हैं इसको बाद में डिस्कस करते हैं, लेकिन पहले समझते हैं आरआरडीआर के बारे में। सो देखिए, हमारे देश में और ऑल अराउंड द वर्ल्ड अभी क्या हो रहा है, जितने भी हर्बल प्रोडक्ट्स यहाँ पर बनते हैं हमारे देश में, तो आयुर्वेदा के मामले में हम बहुत आगे रहे हैं। ओके, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हम बनाते हैं, बहुत सारी कंपनीज हैं जो आयुर्वेदा के अंदर काम कर रही हैं और अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट्स जो है मार्केट में बेच रही हैं बनाकर। तो यहाँ पर किसी भी तरह की जो रॉ मटेरियल है उसकी सप्लाई में जो किसी तरह का विघ्न ना आए, ओके, ता जो कि जो हर्बल प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, ओके, जहाँ इसके अलावा आयुर्वेदा के जो भी प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, तो इनकी मैन्युफैक्चरिंग में किसी भी तरह की कमी ना आए, इसका रॉ मटेरियल में किसी तरह की शॉर्टेज ना आए। तो यहाँ पर जो है बेसिकली जो आर आर डी आर जो बनाया गया है उसका मेन मकसद यही है कि रॉ मटेरियल को यहाँ पर फोकस करना है, उसकी सप्लाई, सप्लाई चेन जो है उसको बरकरार रखना है और साथ ही साथ ये भी चीज़ ध्यान रखनी है कि जो सप्लाई चेन, जो भी raw material R R, R R D R के द्वारा पास किया जाएगा, वहां पर उस मटेरियल की क्वालिटी जो है ना वो सबसे बढ़िया होनी चाहिए। और साथ ही साथ मॉनिटर करता है पूरे प्रोसेस को कि जब पूरी सप्लाई चेन चलती है उसको। तो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है आर आर डी आर का, तो इसीलिए इस बॉडी को जो है यहाँ पर इनॉग्रेट किया गया है All India Institute of Ayurveda में। तो आर आर डी आर बेसिकली जो है इंस्पेक्शन का काम करता है और क्वालिटी कंट्रोल का काम करता है जो आयुर्वेदा मेडिसिन है और जो हर्बल प्रोडक्ट्स है उनकी कैटेगरी में, तां जो कि पूरे ग्लोब को, पूरी मार्केट को जो है हम अच्छी क्वालिटी के जो है हर्बल प्रोडक्ट्स जो है वो अवेलेबल करवा सकें और किसी तरह की कोई भी जो नेगेटिव न्यूज़ है, कोई भी जो धब्बा है हमारे यहाँ पर आयुर्वेदा के ऊपर जो नहीं लगना चाहिए। इसीलिए यहाँ पर जो है सरकार के द्वारा जो है आर आर डी आर बनाया गया और इसके ऊपर अच्छे से जो है टीम बनाई गई है काम करने के लिए। तो अगर हम कोविड नाइन्टीन की बात करें तो उसने भी एक बहुत ही ज़बरदस्त इम्पैक्ट डाला है हर्बल प्रोडक्ट्स की जो है डिमांड उसमें। तो यहाँ पर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से लोगों की डिमांड बढ़ी है कि जो हर्बल प्रोडक्ट्स है उनका जो यूज़ वो बढ़ाया जाए, क्योंकि वो ज़्यादा अच्छे हैं, वहाँ पर कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। तो यहाँ पर जो कुछ हर्बल प्रोडक्ट्स की बात की गई, जैसे अश्वगंधा है, गिलोई है, तुलसी है, कालमेघ है, मुलेठी है, ओके, ये सब जो है ना हाई डिमांड के ऊपर है, तो इनकी सप्लाई जो है निश्चित करनी है, उसी लिए यहाँ पर जो आर आर डी आर अपना रोल अदा करेगा। साथ ही साथ जो हर्बल मेडिसिन हैं इनकी भी जो डिमांड है वो बढ़, बढ़ रही है, ओके, साथ ही साथ जो एन एम पी बी है, ओके, सो यहाँ पर ऑलरेडी जो है एंगेज है डेवलपमेंट के लिए, एक मैकेनिज्म उसने तैयार किया है जहाँ पर जो रॉ मटेरियल की क्वालिटी है और इसकी जो सप्लाई है इसको जो है वो मेंटेन करके चले। तो यहाँ पर ये सब कुछ हो रहा है आयुष मिनिस्ट्री के अंदर, ओके। यहाँ पर बेसिकली जो है कोशिश की जाएगी जो कंज्यूमर है उसको जो है बेनिफिट जो है वो पहुंचाया जाए। तो यहाँ पर जो R R D R for trans Ganga plain region, तो यहाँ पर जो इस रीजन में जो स्टेट्स आते हैं तो सिर्फ चार स्टेट्स हैं, हरियाणा है, चंडीगढ़ है, दिल्ली है और पंजाब है, ओके। तो यहाँ पर इनको बोला गया है ट्रांस गंगा प्लेन रीजन। तो ये जो आर आर डी आर है दूसरे वाला, ये डेडिकेट किया गया है इन चार स्टेट्स को।
तो यहाँ पर बात की गई है कि इस रीजन में बहुत बड़ा पोटेंशियल है मेडिसिनल रॉ मटेरियल्स के लिए, बहुत बड़े पैमाने पर यहाँ पर जो है मटेरियल्स जो है वो निकाले जा सकते हैं, पैदा किए जा सकते हैं। और इसीलिए जो आर आर डी आर है यहाँ पर जो है एक स्टेलर रोल अदा करेगा रॉ मटेरियल्स की कलेक्शन में, उनके डॉक्यूमेंटेशन में, उनकी ऑथेंटिकेशन में, ओके। और यहाँ पर जो एग्रो क्लाइमेट क्लाइमेटिक रीजन है साथ ही साथ उसको भी देखकर चलेगा। तो यही था आर आर डी आर के बारे में इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के तहत इसको जो है लॉन्च किया गया है, ओके। सो इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पर इतना ही। I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा है। तो लेक्चर सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। हमारे union minister of state for cultural and tourism Shri Prahlad Singh Patel ji ने लाइफ इन मिनिएचर इस नाम के प्रोजेक्ट को जो है लॉन्च किया है। तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से ये न्यूज़ है। तो चलिए डिस्कस करते हैं लाइफ इन मिनिएचर प्रोजेक्ट क्या चीज़ है, इसके क्या फ़ायदे होंगे और क्या इंपॉर्टेंस है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में यहाँ पर बात की गई है जो डिजिटल इंडिया का इनिशिएटिव, जो इसकी इंपॉर्टेंस है और क्या अहम जो रोल जो है डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव के तहत government of india की तरफ से जो निभाए जा रहे हैं, ओके। खास तौर पे जो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है वो है हमारे इंडिया का हेरिटेज, ओके। जो पुराना जो खजाना है वो चाहे वो तस्वीरों के रूप में है, चाहे वो किसी भी आर्कियोलॉजिकल साइट के रूप में है, तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी का जो है सहारा लिया जा रहा है कि उसको किसी ना किसी तरीके से जो है प्रिजर्व किया जाए लंबे समय के लिए। तो यहाँ पर जो बात हो रही है वो है जो मिनिएचर है, ओके, जो म्यूजियम्स हैं, वहाँ पर जो अलग-अलग प्रोजेक्ट्स हैं, तस्वीरें हैं, तो इन सभी को यहाँ पर जो है प्रिजर्व करने की बात की गई है। तो यहाँ पर with the help of technology जो है इसको जो है पब्लिक के लिए यहाँ पर अवेलेबल करवाया जाएगा, ताकि कि वो घर बैठे ही जो इन म्यूजियम के अंदर जितनी भी तस्वीरें हैं उनकी बारीकियों को देख सकें और उनको एंजॉय कर सकें। तो यहाँ पर जो पार्टनरशिप होगी, तो यहाँ पर गूगल जो है यहाँ पर government of india के साथ जो है पार्टनरशिप के साथ टेक्नोलॉजी जो है यहाँ पर टेक्नोलॉजी का प्लेटफॉर्म जो है वो प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पर जो, जो हमारे मिनिस्टर ने तो उन्होंने यहाँ पर कमेंट भी किया है कि गूगल को उसकी लीडरशिप के लिए खासतौर पर जो टेक्नोलॉजी सेक्टर है उसमें और जो प्रोडक्ट इनोवेशन में जो अहम काम निभाया है गूगल ने, तो उसके लिए इसकी तारीफ भी की है। तो यहाँ पर साथ ही साथ ये भी बोला है कि गूगल की जो कमिटमेंट है कि सोशल एम्पावरमेंट और इंक्लूजन को इसको सही ढंग से प्रमोट करना, तो हमारे लिए वो एक, एक अच्छा एसेट है, सच्चा एसेट है। तो यहाँ पर यही चीज़ इसको प्रमोट करेंगे गूगल की गूगल की हेल्प से। तो यहाँ पर बात बोली गई है कि बहुत सारी बहुत सारी मिनिएचर पेंटिंग्स हैं हमारे national museum of New Delhi में। ओके तो इनको अभी आने वाले समय में हर कोई जो है ऑनलाइन जो है व्यू कर सकता है with the help of Google Arts and Culture. Okay तो इसी प्रोजेक्ट को नाम दिया गया है लाइफ इन मिनिएचर। तो कैसी ज़िंदगी है म्यूज़ियम में, उसको आप एंजॉय करोगे अपने मोबाइल फ़ोन के थ्रू ही घर बैठे आने वाले समय में इस प्रोजेक्ट के तहत। तो यहाँ पर कौन सी ऐप आपको डाउनलोड करनी है, ओके, तो जिसके थ्रू आप यहाँ पर वर्चुअली व्यू कर सकते हैं, यहाँ की जो बारीकियाँ हैं वो चेक कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। तो उसके बारे में मैं एंड में बताऊंगा। तो यहाँ पर जो प्रोजेक्ट है वो टेक्नोलॉजी को यूज़ करेगा, जैसे कि मशीन लर्निंग है, okay, augmented reality and digitization with high definition robotic cameras, so to showcase the special works of art in a magical new way. So एक नए ढंग से जो आर्ट है, जो पुराने समय की आर्ट म्यूजियम में संभाली पड़ी है, इसकी जो दर्शन जो है करवाए जाएंगे। ओके, एक नए ढंग से जो है इसका शोकेस करवाया जाएगा with the help of high definition robotic cameras. तो यहाँ पर जो ऐप यूज की गई की जाएगी उसका नाम है Google Arts and Cultural app. तो यहाँ पर जो है व्यूज जो है ऑनलाइन व्यू कर सकते हैं, एक्सपीरियंस कर सकते हैं। First augmented reality powered art gallery design with traditional Indian architecture. So इसका जो गैलरी डिजाइन है वो भी इंडियन ट्रेडिशनल आर्किटेक्चर के अकॉर्डिंग बनाया गया है, ताकि जो कि अच्छा प्रभाव इंडियन ट्रेडिशन का जो प्रभाव है वो व्यूअर्स के ऊपर डाला जाए। और साथ ही साथ जो है लाइफ साइज वर्चुअल स्पेस यहाँ पर प्रोवाइड की गई है कि आप वहां पर चल सकते हैं वर्चुअली, ओके, और अपने हिसाब से जो है मिनिएचर पेंटिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, उसको अच्छे से उसकी जो बारीकियां हैं उसको आप जो है चेक कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी ये आर्ट वर्क शोकेस किया जाएगा, यहाँ पर पांच यूनिवर्सल थीम्स हैं ह्यूमन रिलेशनशिप के साथ, जिनको यहाँ पर कहा गया है, for example nature, love, celebration, faith and power. Okay, so एक और जो हाईलाइट है इस एप्लीकेशन की वो है कि ये मशीन बेस्ड लर्निंग जो है एल्गोरिथम के साथ जो है काम करेगी। ओके, इसके साथ ही जो यूजर्स हैं वो एक्सप्लोर कर सकेंगे इन मिनिएचर मार्वल्स को, सो जो कि गाइड किया जाएगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा। और जिस जिस की पेंटिंग को अगर अगर सपोज करो किसी सिंगल पेंटिंग को जो है अच्छे से कोई एंजॉय करना चाहता है तो वहां पर एक मैग्नीफाई मिनिएचर, ओके, ये कॉलम दिया गया है, उससे जो है आप अच्छे से जो है उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं और नया एक्सपीरियंस जो है वो गैदर कर सकते हैं इस ऐप के थ्रू। सो आगे बात कर लेते हैं, ये जो लाइफ इन मिनिएचर, यहाँ पर जो यूजर्स हैं वो अलग अलग तरह की जो मिनिएचर कलेक्शंस हैं उनको देख सकते हैं। नेशनल म्यूजियम दिल्ली के अंदर की जो पेंटिंग्स हैं उनको अच्छे से देख सकते हैं।
और अलग अलग जो यहाँ पर थीम्स हैं, जैसे रामायणा के साथ रिलेटेड हैं, इसके अलावा जो इंडिया में जो महाराजा हुए हैं, ओके, तो उनके जो रिगार्डिंग पेंटिंग्स हैं वो भी वहाँ पर हैं, और जो पहाड़ी स्टाइल पेंटिंग्स हैं जो कि पहले कभी नहीं देखी होगी, तो उनको जो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिटेल में जो है लोगों के सामने लाया जाएगा। तो वहाँ पर अगर आप ऑनलाइन क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ पर G dot C O slash life in miniature वहाँ पर भी आप जाकर जो है देख सकते हो। तो यहाँ पर ये प्रोजेक्ट जो है ये गूगल और जो नेशनल म्यूजियम है, तो इन दोनों के बीच में जो पार्टनरशिप है इसको इसको और ज़्यादा रीएनफोर्स करता है, स्ट्रेंथन करता है। तो ये पार्टनरशिप शुरू हुई थी सन 2011 में, ओके, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो यहाँ पर अगर क्वेश्चन आए तो यहाँ पर कंपनी का नाम चेंज कर कर जो है और कंपनी का नाम रखकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है यूपीएससी के द्वारा। आगे बात कर लेते हैं नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली के बारे में। तो ये जो म्यूजियम है ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के तहत, government of india के तहत, ओके। तो एक प्रीमियर कल्चरल इंस्टीट्यूशन है हमारे देश का, और national museum has in its possession over two lakh antiquities and art objects both of Indian and foreign origin, covering more than 5000 years of our cultural heritage. So दो लाख से ज़्यादा यहाँ पर कीमती हेरिटेज जो है यहाँ पर है, जहाँ पर इंडियन भी है और फॉरेन ओरिजिन के भी है। तो यहाँ पर कम से कम 5000 साल पुराना जो कल्चरल हेरिटेज वहाँ पर प्रिजर्व करके रखा हुआ है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर आपने म्यूजियम को देखना है तो आपको फिजिकली पहले जाना पड़ता था, अभी इसको आपके मोबाइल फ़ोन में ही जो है यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो बहुत ही बड़े लेवल पर जो है एक्सप्लोरेशन होगी, ओके। तो पहले ऐसा होता था, एक क्रेज होता था कि म्यूजियम विजिट करना है तो कुछ नया देखने को मिलेगा। अब कोविड नाइन्टीन की वजह से सब लोग घर पे ही बैठे हैं, तो यहाँ पर जो म्यूजियम है उसको भी आपके घरों तक ही पहुंचा दिया गया है। तो यहाँ पर कोशिश की जाई की गई है कि डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो है लोगों को एंगेज किया जा सके और नेशनल म्यूजियम के अंदर जो हेरिटेज है उसके जो है लोग उनको देख सकें, समझें, अपनी हिस्ट्री को जो है अच्छे से समझ सकें। अगर बात करें हम गूगल आर्ट्स एंड कल्चर की, ओके, तो यहाँ पर इसके पास भी जो है 2000 से ज़्यादा म्यूजियम्स की जो है कलेक्शन है अपने जो प्लेटफॉर्म के ऊपर, okay. So it is an immersive immersive way to explore art, history and wonders of the world. So Google Arts and Culture app is free and available online for iOS and Android version. तो आप इसको ऑनलाइन जो है आराम से जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो इसके पास भी बहुत बड़ी कलेक्शन है। तो ये था एक छोटा सा न्यूज़ हंट मिनिएचर पेंटिंग्स के बारे में। तो ये प्रोजेक्ट जो है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के तहत चलाया जा रहा है, ओके। तो नेशनल म्यूजियम और गूगल के साथ पार्टनरशिप करके, तो इंपॉर्टेंट है। I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। सो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका लेक्चर सुनने के लिए।
नमस्कार। तो यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं कि भारतीय नेवी द्वारा पहली बार पहली वोमेन बैच जो है पायलट्स है उनको जो है यहाँ पर ऑपरेशनलाइज कर दिया गया है। तो पहली बार भारत के इतिहास में हुआ है कि वोमेन जो है वो भी एज ए पायलट जो है इंडियन नेवी में वो ज्वाइन कर रही हैं। तो यहाँ पर जो इंडियन नेवी है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तहत काम करती है और जो पहला बैच है वोमेन पायलट्स का, तो इनको यहाँ पर जो है ऑपरेशनलाइज किया गया है ऑन डॉर्नियर एयरक्राफ्ट। ओके, तो ये डॉर्नियर एक एयरक्राफ्ट है, इसके बारे में मैं आगे डिस्कस करूँगा डिटेल में। तो ये जो यहाँ पर ऑपरेशनलाइज किया गया है ये किया गया है इंडियन नेवी की सदर्न कमांड द्वारा, ओके, जो कि कोची में स्थित है। सो कितने तरह की कमांड्स होती हैं इसके बारे में मैं एंड में बताऊँगा। तो आगे बात करते हैं। तो यहाँ पर टोटल सिक्स पायलट्स थे जिनमें से तीन वुमेन थी। ओके, तो इनको जो है ये एक ट्रेनिंग कोर्स इनका करवाया गया है जिसको, जिसका नाम है Dornier operational flying training course. तो ये ट्वेंटी सेवन जो है ये कोर्स अभी हुआ है इंडियन नेवी के द्वारा। तो यहाँ पर जो है ये ग्रेजुएटेड हो चुके हैं, तो इनको जो है अभी रिकॉग्नाइज कर लिया गया है as a fully operational maritime recognise M R pilots. Okay, तो अभी जो है यहाँ पर पासिंग आउट सेरेमनी हुई है आईएनएस गरुड़ा के ऊपर कोची में 22 अक्टूबर 2020 को, तो इनको अभी ऑपरेशनलाइज कर दिया गया है। तो जो इनके नाम है इंपॉर्टेंट है। तो इन तीनों वोमेन पायलट्स के जो फर्स्ट बैच जो अभी निकला है, तो इनका सबसे पहले जो नाम है वो है लेफ्टिनेंट दिव्या शर्मा, उसके बाद लेफ्टिनेंट शुभांगी स्वरूप और तीसरे हैं लेफ्टिनेंट शिवांगी। सो देश के अलग-अलग कोने से ये लड़कियाँ निकल कर आई हैं और एज ए पायलट जो है इंडियन नेवी को इन्होंने ज्वाइन किया है। सो देखो, अब आप कहेंगे कि इंडियन नेवी में तो नेवी मैन होंगे, ओके, नेवी ऑफिसर होंगे, तो वहाँ पर एयरफोर्स कहाँ से आ गई? तो खैर इंडियन नेवी में भी बहुत सारे एयरक्राफ्ट, बहुत सारे कैरियर ऐसे हैं जहाँ पर जो है एयरक्राफ्ट्स की जरूरत पड़ती है और इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी जो है आपस में टाई अप करके भी काम करती है और साथ ही साथ इंडियन नेवी के पास अपने भी जो है एयरफोर्स के लड़ाकू विमान होते हैं। तो उसी के अंतर्गत यहाँ पर जो डॉर्नियर एयरक्राफ्ट है, यहाँ पर इंडियन नेवी का जो ये पार्ट है और इन्हीं के ऊपर जो है अभी ये तीन वुमेन को जो है ऑपरेशनलाइज किया गया है। ओके, तो स्टार्टिंग में जो इन ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी गई थी, तो जो फ्लाइंग ट्रेनिंग मिली है वो आधी इनको मिली है इंडियन एयरफोर्स से और आधी मिली है इंडियन नेवी से। साथ ही साथ जो डी ओ एफ टी का, डी ओ एफ टी का कोर्स करवाया था उसके साथ ही साथ जो है एडिशनल ट्रेनिंग इनको प्रोवाइड की गई है। और साथ ही साथ इन तीनों वोमेन्स जो हैं इनको जो है एम आर फ्लाइंग जो है, अगर हम बात करें तो इन तीनों वोमेन में से तो जो लेफ्टिनेंट शिवांगी है ये सबसे पहली लड़की थी जिन जिन्होंने क्वालिफाई किया था as a naval pilot on 2 December 2019। तो ये इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहली वोमेन कौन सी है जिन्होंने क्वालिफाई किया था एज ए नेवल पायलट, तो वो है लेफ्टिनेंट शिवांगी इन तीनों वोमेन में से।
तो आगे हम बात करते हैं डॉर्नियर do 228 के बारे में। सो डॉर्नियर एयरक्राफ्ट जो है, एक टर्बोप्रॉप एयरलाइनर है ओके तो यो, इसका जो इंजन सिस्टम है, वो twin turboprop S T O के तहत एक यूटिलिटी एयरक्राफ्ट है और डिज़ाइन और फ़र्स्ट मैन्युफैक्चर किया गया था Dornier G G M B H के द्वारा 1981 से लेकर 1998 तक इसको मैन्युफैक्चर किया गया था ओके इसके बाद 245 ऐसे डॉर्नियर एयरक्राफ्ट बनाए गए थे इन ओबरफाफहोफेन जर्मनी में, ओके, और 1983 में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इसकी प्रोडक्शन का लाइसेंस ले लिया था और अनदर 125 एयरक्राफ्ट जो थे बनाए थे कानपुर, इंडिया में। तो इसकी जो टॉप स्पीड है वो है four double three kilometre per hour, range है 1111 किलोमीटर, वेट है 3739 केजी, विंग स्पैन है 17 मीटर, इंजन टाइप है हनीवेल टीपी 331 और इसके मैन्युफैक्चरर्स हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। तो अभी भी अगर बात करें तो यहाँ पर जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो है जहाज़ बनाकर प्रोवाइड करती है Indian army sorry Indian navy और इंडियन एयरफोर्स को। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कब बनाया गया था और इसका मेन फ़ंक्शन क्या है और अभी तक कौन कौन से जो विमान है, लड़ाकू विमान है, इसने बनाकर जो है हमारी डिफेंस फोर्सेस को प्रोवाइड किए हैं। तो ये था आर्टिकल। तो अभी हम बात करेंगे डिफरेंट कमांड्स के बारे में। सो बेसिकली अगर हम बात करें तो हमारी इंडियन नेवी में तीन कमांड्स हैं। पहली है ईस्टर्न नेवल कमांड, इसका हेडक्वार्टर विशाखापट्टनम में है। फिर है वेस्टर्न नेवल कमांड, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और तीसरा है साउदर्न नेवल कमांड, जिसका हेडक्वार्टर कोची में है। तो यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं रखनी है। सो साउदर्न हेडक्वार्टर का, साउदर्न नेवल कमांड का जो हेडक्वार्टर वो कोची में है, किसी और सिटी में नहीं है। और इसके अलावा एक और कमांड है जो कि स्थित है अंडमान और निकोबार आइलैंड्स में, जिसको एक ट्राई सर्विस कमांड जो है वो भी कहा जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसके हेडक्वार्टर्स जो है वो इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखने हैं, दिमाग में रखने हैं। तो यहाँ पर इतना ही। I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा हो। तो अगर लेक्चर अच्छा लगा है कृपया कमेंट बॉक्स में बताएँ, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो सुनने के लिए। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो अभी हम बात करेंगे नाग मिसाइल के बारे में। तो अभी यहाँ पर एक लेटेस्ट डेवलपमेंट देखने को मिली है नाग मिसाइल के बारे में। सो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की ओर से यहाँ पर एक फाइनल यूजर ट्रायल जो है third generation anti tank guided missile Nag missile का जो है यहाँ पर परीक्षण किया गया है, जो कि सफल रहा है। और ये जो परीक्षण किया गया था 22 अक्टूबर को किया गया था पोखरन रेंज के पास। सो पोखरन रेंज वही रेंज है जहाँ पर 1998 में इंडिया ने न्यूक्लियर टेस्ट किया था। तो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सो यहाँ पर जो ये, ये थर्ड जनरेशन नाग मिसाइल है, स्पेशली ये डिज़ाइन की गई है जो भी टैंक हो इनको जो है टारगेट करने के लिए और पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करने के लिए।
तो यहाँ पर जो इसकी जो इंटीग्रेटेड रेंज है, ओके, तो इसकी कैपेबिलिटी जो है, जो टारगेट रखा गया था उसको इसने अचीव किया। जिस रेंज तक इसको रखा गया था उस रेंज के अंदर अंदर इसने काम करके दिखाया, तो जो इसका परीक्षण था वो सफल रहा। तो इसके लिए जो लॉन्चर है तो उसका नाम है नामिका। तो इसको याद रखना है कि नाग मिसाइल का जो कैरियर लॉन्चर है जहाँ से इसको लॉन्च किया जाता है उसका नाम है नामिका। तो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा सकता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में भी यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है। ओके, यहाँ पर जो है लॉन्चर का नेम बदल दिया जाएगा और आपको यहाँ पर कंफ्यूजन जो है क्रिएट कर दी जाएगी। तो यहाँ पर ध्यान रखना है नाग मिसाइल का जो लॉन्चर है वो नामिका है। तो बिल्कुल एक्यूरेटली जो है इसने अपने टारगेट को हिट किया है। तो यहाँ पर एक अच्छी उपलब्धि जो है यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और डीआरडीओ के तहत यहाँ पर मिली है। तो यहाँ पर जो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, जो नाग मिसाइल है, इसको जो डेवलप किया गया है वो किया गया है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। तो यहाँ पर एनिमी टैंक्स को ये जो है खत्म कर सकता है, चाहे दिन हो चाहे रात हो। ओके, तो यहाँ पर जो इसको इसकी कैपेबिलिटी है, तो इसकी कैपेबिलिटी को शो करने के लिए यहाँ पर एक वर्ड यूज किया गया है, फायर एंड फॉरगेट। सो इसका मतलब है कि अगर एक बार आपने फायर कर दिया अपने टारगेट के ऊपर तो भूल जाओ। तो भूल जाने का मतलब है कि उस, उस जगह पर, जिस जगह पर आपने टारगेट किया है वहां पर पूरी तबाही हो जाएगी, वापस वहां से कोई आपको फायर वो जो है रिटेलिएशन जो है वो देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर टॉप अटैक कैपेबिलिटीज हैं, ओके, और साथ ही साथ जितने भी यहाँ पर इक्विपमेंट होते हैं, ओके, साथ ही साथ जो कॉम्पोजिट है, रिएक्टिव आर्मर जो है वो भी इसके साथ जो है, मतलब कहने का अच्छी कंडीशंस में भी और बुरी कंडीशंस में भी ये जो है, जो है साथ देती है और अपना रिजल्ट जो है उसको हमेशा सही करके बताती है। सो अभी देखो, अभी इसका जो परीक्षण है वो सफल हो गया है। ओके, तो यहाँ पर अभी इसको जो है प्रोडक्शन के लिए जो है वहां पर भेज दिया जाएगा। प्रोडक्शन फेज इसका अब स्टार्ट हो जाएगा। अभी जितनी जो है डिफेंस डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट होगी, हमारी आर्मी की रिक्वायरमेंट होगी, उतने हिसाब से जो है इसकी प्रोडक्शन की जाएगी। तो यहाँ पर जो प्रोडक्शन की जाएगी वो भी जो हमारे डिफेंस पीएसयूज हैं उनके द्वारा की जाएगी। तो यहाँ पर जिस डिफेंस पीएसयू को यहाँ पर यह काम सौंपा जाएगा तो उसका नाम है भारत डायनामिक्स लिमिटेड। तो शॉर्ट फॉर्म में इसको हम बीडीएल बोलते हैं। और साथ ही साथ जो इसका जो करियर लॉन्चर है, ओके, नामिका, उसको जो यहाँ पर प्रोड्यूस करेंगे वो करेंगे ordnance factory Medak. Okay, so ordnance factory Medak के द्वारा जो है इसके करियर लॉन्चर को जो है प्रोड्यूस किया जाएगा। तो साथ ही साथ इसका जो कैरियर है नामिका वो B M P two base system है, ओके, विद एम्फीबियस कैपेबिलिटी।
तो इसके अलावा हम थोड़ा सा और एक्सप्लोर करते हैं नाग मिसाइल के बारे में, और भी बहुत सारे तरीके से जो है क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर इसका जो दूसरा नाम है वह है प्रॉस्पिना, तो इसको ध्यान में रखना है, प्रॉस्पिना जो है इसका दूसरा नाम है। और ये एक लैंड अटैक वर्जन है, ओके, धरती से यहाँ, यहाँ इस मिसाइल से जो हम अटैक कर सकते हैं। साथ ही साथ इंडिया की third generation all weather fire and forget lock on after launch anti tank guided missile है with an operational range of 500 metre to 20 kilometre. Okay, तो ये इसके अलग अलग वेरिएंट्स हैं जिनकी अलग अलग रेंज है। ओके, तो सारे सारे जो जितने वेरिएंट्स हैं वो नाग, नाग मिसाइल के अंडर आते हैं। ओके, और किसी भी तरह की वेदर कंडीशन में ये काम करती है। जब इसको लॉक कर दिया जाता है तो, तो जब लॉन्च होती है तो सीधे टारगेट के ऊपर जाके हिट करती है। और साथ ही साथ it has a single shot hit probability of 90% and a 10 year maintenance free shelf life. तो इसकी जो फ्री शेल्फ लाइफ है, ओके, 10 साल तक जो है इसको किसी तरह की जो है मेंटेनेंस की जरूरत नहीं पड़ती है अगर इसको अच्छे से हम टेक केयर करके चलते हैं। और साथ ही साथ जो इसकी प्रोबेबिलिटी हिट करने की सिंगल शॉट में वो 90% तक है। सो आगे इसका जो लॉन्च प्लेटफॉर्म है नामिका है, ओके, इसके अलावा हाल रुद्रा है और हाल लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर, ओके, तो इन तीनों से जो है इसको लॉन्च किया जा सकता है इस मिसाइल को। और साथ ही साथ जो है ऑपरेशन रेंज जो प्रॉस्पिना की है वो 500 मीटर से 400, 4 किलोमीटर तक है। जो हेलिना है वो 7 से 10 किलोमीटर, जो सेंट है वो 15 से 20 किलोमीटर। तो ये इसी के अलग अलग वेरिएंट्स हैं जिनकी रेंज जो है अलग अलग है। ओके, सो यहाँ पर जो इसका वार हेड वेट है 8 किलो के आसपास है। मैक्सिमम स्पीड जो है 230 माइल है, ओके, 828 किलोमीटर पर आवर। और वार हेड है tandem charge heat penetration greater than 900 M M in era plus R H A. So engine जो है वो है solid propellant rocket booster and sustainer motor. तो यहाँ पर ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके इंजन के बारे में भी जो है क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है। तो सॉलिड प्रोपेलेंट रॉकेट बूस्टर यहाँ पर काम करता है एज ए इंजन, और साथ ही साथ एक सस्टेनर मोटर जो है इसको हेल्प करती है। जो इसका प्रोपेलेंट है उसका नाम है nitramine smokeless extruded double base. तो ये थी सारी जानकारी नाग मिसाइल के बारे में। तो जो जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट था मैंने यहाँ पर सभी चीज़ यहाँ पर डिस्कस की है। ओके, सो आपको लेक्चर कैसा लगा तो कृपया मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद आपका लेक्चर सुनने के लिए। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से वीज़ा और ट्रैवल में कुछ रेस्ट्रिक्शंस जो लगाई गई थी वहाँ पर रिलैक्सेशन दी गई है।
तो यहाँ पर हम बात करेंगे, डिस्कस करेंगे डिटेल में कि कहाँ कहाँ पर जो है रिलैक्सेशन दी गई है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे ही लॉकडाउन लगा, लॉकडाउन के समय हर एक तरह का जो एयर ट्रैवल था पूरे इंडिया में बैन कर दिया गया। ओके, और जो भी पैसेंजर्स इंडिया के बाहर में फंसे थे तो उनको वेरियस मिशंस के तहत, जैसे वंदे भारत मिशन चलाया गया था, तो उनको उसी मिशंस के तहत जो था इंडिया में वापस लाया गया बाहर के मुल्कों से। और जब धीरे धीरे अनलॉक शुरू हुआ तब कुछ कंडीशंस के ऊपर एयर ट्रैवल शुरू किया गया। तो वहाँ पर ऐसी सिचुएशन थी, अगर किसी ने बाहर से इंडिया में आना है तो दिल्ली में अगर वो उतरते हैं, ठीक है, दिल्ली में उतरते हैं तो वहाँ पर उनको पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट किट के साथ पूरा लैस होना पड़ेगा और साथ ही साथ सात दिनों के लिए जो है दिल्ली में कहीं पर होटल में आपको जो है रहना पड़ेगा। उसके बाद जो है आप आगे जो है अपनी गाँव की ओर जा सकते हैं। तो ऐसा ही डोमेस्टिकली भी जो फ्लाइट्स उड़ रही थी वहाँ पर सेम कंडीशन जो थी लागू हो रही थी पैसेंजर्स के ऊपर। तो अभी धीरे धीरे जो ये रिस्ट्रिक्शंस हैं इनको कम किया गया है और साथ ही साथ अभी कोशिश की जा रही है कि एयर ट्रैवल को जो है वापस जो है बूम पर लाया जाए। जिस तरह पहले एयर ट्रैवल का क्रेज था, ठीक है, उसी तरह से दोबारा से जो बड़े शहर है उनको एयर कनेक्टिविटी से जोड़ा जाए। तो यहाँ पर अब गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि कुछ ग्रेटर रिलैक्सेशन जो है वो प्रोवाइड करेगी वीज़ा और ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस के ऊपर। तो यहाँ पर कुछ कैटेगरीज यहाँ पर रखी गई हैं, okay, for foreign nationals and Indian nationals and who wish to enter और लीव इंडिया। ओके, तो इन सभी के लिए जो यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस जो है वहाँ पर रिलैक्सेशन देने की बात कही गई है। और साथ ही साथ ये भी डिसाइड किया गया है कि to permit all OCI and PIO card holders and all other foreign nationals intending to visit India for any purpose except on a tourist visa to enter by air or water routes through authorized airports and seaport immigration check posts. So यहाँ पर हर एक तरह के फॉरेन को, ठीक है, जो हमारे ओवरसीज सिटीजन्स हैं उनको, ठीक है, so P I P I O card holders हैं तो उन सभी को जो यहाँ पर जो है आने की अनुमति दी जाएगी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जो टूरिस्ट वीज़ा है इसके थ्रू जो वो नहीं आ सकते हैं। ओके, चाहे वो बाय वाटर आए चाहे बाय वो एयर आए, तो यहाँ पर जो है प्रॉपर जो है चेक पोस्ट के ऊपर इमिग्रेशन जो है इनकी चेक की जाएगी, जो भी ऑथराइज्ड अथॉरिटीज होंगी उनके द्वारा। तो यहाँ पर जो वंदे भारत मिशन की फ्लाइट चल रही है, ठीक है, तो उनके ऊपर भी ये डिसीजंस लागू होंगे। साथ ही साथ so air transport bubble arrangements और by any non scheduled commercial flights as allowed by the ministry of civil aviation, तो इन सभी के ऊपर जो है ये रूल्स लागू होंगे, रिलैक्सेशन लागू होंगी। ओके, और साथ ही साथ जितने भी ऐसे ट्रैवलर्स आएँगे okay so however have to strictly adhere to the guidelines of Ministry of Health and Family Welfare regarding quarantine and other COVID nineteen matters. तो उन सबको Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा बनाई गई गाइडलाइंस का पालन करना होगा। खासतौर पर जो कोविड नाइन्टीन है उसके मैटर में जो है केयर बरतनी होगी ओके तो यहाँ पर जो है किसी तरह की भी जो है असावधानी जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सो आगे बात की गई है कि इस रिलैक्सेशन के तहत government of india ने डिसाइड किया है कि जितने भी तरह के जो एग्जिस्टिंग वीजाज हैं, ठीक है, उनको दोबारा से रीस्टोर कर दिया जाएगा, मतलब दोबारा से वो वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ तीन कैटेगरीज को छोड़कर। सो पहली है इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा, दूसरा है टूरिस्ट वीज़ा और तीसरा है मेडिकल वीज़ा। सो इन तीन तरह का वीज़ा जो है ये अभी तक जो है इनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन जो है वो नहीं हटी है। इसके अलावा जितने भी तरह का वीज़ाज हैं, ठीक है, उनको जो है यहाँ पर रिस्टोर कर दिया जाएगा विद इमीडिएट इफेक्ट ओके। और साथ ही साथ अगर किसी की वीज़ा की वैलिडिटी एक्सपायर्ड हो गई है तो उसको दोबारा से जो है फ्रेश वीज़ा जो है अलॉट होगा okay, from Indian mission post concern okay. So जो भी फॉरेन नेशनल्स हैं जो चाहते हैं इंडिया में विजिट करना specially for medical treatment, so they can apply for medical visa including for their medical attendants. So therefore this decision will enable foreign nationals to come to India for various purposes such as businesses, conferences, employment, studies, research and medical purposes, etc. Okay, तो यहाँ पर अलग-अलग किसी भी वेरियस पर्पस के लिए अगर कोई फॉरेन नेशनल्स इंडिया में आना चाहता है, ओके, तो वहाँ पर उसको जो है welcome है। तो साथ ही साथ यहाँ पर बात की गई है कि मेडिकल वीज़ा के लिए वो अप्लाई कर सकते हैं अगर किसी मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए वो यहाँ पर आना चाहते हैं ओके। तो यहाँ पर भी कंडीशंस हैं मेडिकल वीज़ा के ऊपर ओके। ऐसा नहीं है कि जो कोई भी अगर चाहे तो मेडिकल वीज़ा के थ्रू आ जाए। सो ये इंपॉर्टेंट है। तो आपको अभी पता चल गया होगा कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट यहाँ पर रिलैक्सेशन दी गई हैं। तो यही था पूरा का पूरा यहाँ पर आर्टिकल जहाँ पर गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन की बात की गई है। तो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक, टूरिस्ट और मेडिकल वीज़ा, इन तीनों के ऊपर अभी भी रिस्ट्रिक्शन चालू है और बाकी को जितने भी वीज़ा प्रोसेस है उसको विद इमीडिएट इफेक्ट जो है यहाँ पर जारी करने का हुक्म दिया गया है। तो I think आपको आर्टिकल समझ आया है, आपको पसंद आया आर्टिकल तो कृपया लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। सो बहुत बहुत धन्यवाद आपका लेक्चर सुनने के लिए।